गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे, अच्छे से होंगे और खूब मन लगा के पढ़ाई कर रहे होंगे। बच्चे, आजकल आप सभी बहुत ज़्यादा बिजी जा रहे हैं, क्यों? क्योंकि डायरेक्टरेट की तरफ से आप सभी को एक प्रोजेक्ट मिला हुआ है, सिक्किम प्रोजेक्ट। बेटा मैं आपको बताती चलूँ कि ये प्रोजेक्ट सभी बच्चों को करना अनिवार्य है, कंपलसरी है, हर हाल में करना है, क्योंकि आप सबको इसके ट्वेंटी मार्क्स मिलेंगे। तो बेटा उर्दू के बच्चे भी एक छोटी सी फाइल या पोस्टर बनाएंगे, या मैं थोड़ा सा आइडिया दे दे रही हूँ, आप सभी इस तरीके से भी बना सकते हैं बेटा, क्योंकि आपको इसके ट्वेंटी मार्क्स मिलने हैं, करना बहुत ज़रूरी है, कंपलसरी है। तो सभी बच्चे बहुत ध्यान देंगे, उर्दू के बच्चे कैसे बनाएंगे ये। सबसे पहले आप एक कलरफुल पेज लेंगे, ठीक है, और कलरफुल पेंसिल पेन का इस्तेमाल करेंगे सभी। आप सबसे पहले क्या करेंगे बच्चे, ये देखिए, आप सिक्किम प्रोजेक्ट मोटी सी हेडिंग डालेंगे, हेडलाइन डालेंगे, ओके, कलरफुल पेन से। फिर अपना नाम, अपने जमात यानी class, roll number, section, ID, आपकी स्टूडेंट आईडी, और आप बहुत सी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पे डाल सकते हैं जो ज़रूरी होती हैं, ठीक है बेटा। तो चलिए करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप अपनी पेज पे क्या डालेंगे बेटा, एक अच्छी सी फ़ोटोज़ लेकर के उसकी फ़ोटो कॉपी, सिक्किम की फ़ोटो लेंगे, उसकी फ़ोटो कॉपी पेस्ट करेंगे अपनी कॉपी पर, फाइल पर। फिर उसके बाद उसके नीचे लिखना शुरू करेंगे जो भी इंफॉर्मेशन आपके पास होगी। तो चलिए मैंने कुछ इंफॉर्मेशन इकट्ठा करी, अब उसको मैं बता देती हूँ। सिक्किम शुमाल मशरकी हिंदुस्तान की एक रियासत है। यह चीन के तिब्बत खुद मुख्तार ख़ित्ते से शुमाल और शुमाली मशरकी में मशरक में मिलता है। भूटान मशरक में है तो मगरिब में नेपाल और जुनूब में मगरबी बंगाल है। जुनूब में क्या है बेटा? मगरबी बंगाल है। सिक्किम बांग्लादेश के करीब हिंदुस्तान की सिलीगुड़ी राहदारी के करीब भी है। सिक्किम की दारुल हुकूमत यानी कैपिटल, राजधानी, दारुल हुकूमत क्या है बेटा? गैंगटोक है। क्या ये बहुत ही खूबसूरत शहर है, बहुत प्यारा शहर है। यहाँ एक बार आप जाओगे तो तुम्हारा बार बार जाने का मन करेगा, ठीक है। तो सिक्किम की दारुल हुकूमत क्या है बेटा? गैंगटोक है। सिक्किम की रियासत ज़्यादातर सयाहत पर मुनहसिर है, ठीक है बेटा। आगे चलते हैं। हिंदुस्तान, हिंदुस्तान की ये एक वाहिद रियासत है जिसकी ज़्यादातर आबादी गैर मुल्की है। सिक्किम की ग्यारह सरकारी ज़बानें हैं। यहाँ के शहरी ग्यारह ज़बानें बोलते हैं, जो हिंदुस्तान के किसी भी रियासत के मुकाबले में ज़्यादा है। उम्मीद करती हूँ बेटा आप सबको समझ में आ रहा हो। अब हम दूसरी पिक्चर पेस्ट करेंगे, ठीक है। ये देखिए, आप कोई भी पिक्चर जो आपको अच्छी लगे, भूटान, अरे वहाँ से रिलेट, सिक्किम से रिलेट आपको जो भी पिक्चर अच्छी लगे आप वो लेके वो फोटो कॉपी करा के यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं अपनी फाइल में। ओके बेटा, आगे चलते हैं। सिक्किम सबसे कम आबादी वाला और दूसरे सबसे छोटी हिंदुस्तानी रियासत है, यानी ये सबसे कम आबादी वाला और बहुत छोटी सी रियासत है ये, ठीक है, हिंदुस्तान में। दुनिया का।
दुनिया का तीसरा बुलंद तरीन पहाड़ कंचनजंगा, कौन सा? दुनिया का तीसरा बुलंद तरीन पहाड़ कंचनजंगा यहाँ पर है। सिक्किम में एशिया का दूसरा सबसे बड़ा मुअत्तली पुल यानी सस्पेंशन ब्रिज भी यहाँ पर है बेटा। आगे चलते हैं, सिक्किम में पांच ज़बरदस्त गरम गरम शहूत यानी गरम शहूत अंगेज पानी के चश्मों का भी घर है यहाँ पर, यानी गरम चश्मे भी, फव्वारे भी हैं यहाँ पे, झरने हैं यहाँ पे। आगे चलते हैं बेटा, कह रहे हैं सिक्किम की सबसे हैरत अंगेज कामयाबी ये है कि ये हिंदुस्तान की वाहिद हंड्रेड परसेंट नामियाती यानी ऑर्गेनिक रियासत है, स्टेट है, राज्य है, है ना बच्चे, समझ में आया? ऑर्गेनिक स्टेट है। आगे चलते हैं, ये देखिए यहाँ पे, यहाँ पे एक मुजस्समा है, किसका? शिव जी का है। आगे चलते हैं, कह रहे खानकाहों की सरजमीन में सिक्किम में 108 फीट लंबा शिव जी का मुजस्समा है, ठीक है, जिसके चारों तरफ बारह ज्योतिरंगा है, जिसके, जिसकी एक एक अलग ही शान है, जिसकी एक अलग ही शान है, जो बहुत ही खूबसूरत दिखाई देता है, उसको देखने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं। आगे चलते हैं बेटा, यहाँ के खाने पीने की भी बारे, बारे में हमें जानकारी होनी चाहिए। खान पान यहाँ का क्या है? तो बेटा सिक्किम के लोग बहुत ही सादा मिजाज होते हैं, बहुत ही सीधे साधे होते हैं। यहाँ, यहाँ के लोग खाने में आमतौर पर पता है क्या खाते हैं? चावल, हरी सब्जियाँ, आलू, दाल, सनकी, केनामा और कंदरूक। ये बेटा ये जो कंदरूक है, केनामा, ये सनकी है ना, ये नेपाली खाना है, ठीक है, खाते हैं। यहाँ के लोग मोमो भी खाते हैं और हम लोगों को भी बहुत पसंद है मोमोज जिसको बोलते हैं, मोमो बहुत शौक से खाते हैं। और थोकपा एक डिश है वहाँ की, ठीक है, थोकपा सूप होता है जिसमें ये नूडल के साथ खाते हैं, ये भी बहुत टेस्टी होता है, यम्मी होता है। तो बेटा ये है वहाँ का खान पान। आगे चलते हैं, यहाँ पे देखिए, ये देखिए एक मठ दिखाया गया है। कहने सिक्किम के रहने वाले लोग बहुत ही मजहबी होते हैं, मजहबी यानी धार्मिक होते हैं, रिलीजियस होते हैं। यहाँ के लोग बौद्ध मजहब की पैरवी करते हैं, यानी यहाँ की ज़्यादातर आबादी जो है बेटा वो बौद्ध धर्म के मानने वाले हैं, बौद्ध रिलीजियस के मानने वाले, रिलीजन के मानने वाले हैं, उनकी पैरवी करते हैं। लिहाजा यहाँ मनाया जाने वाला हर त्यौहार बौद्ध मत से मुंसलिक होता है। बौद्ध तकवीम के मुताबिक सारे त्यौहार बहुत धूमधाम से मनाए जाते हैं, बहुत धूमधाम से मनाए जाते हैं। यहाँ सिक्किम एक बहुत ही प्यारा खूबसूरत शहर है बेटा। जब भी आप सबको मौका मिले सिक्किम ज़रूर जाना और गैंगटॉक तो ज़रूर जाना, बहुत ही खूबसूरत प्यारा शहर है। तो बेटा आप सभी इसे अपनी फाइल बनाएंगे या पोस्टर मेकिंग भी आप कर सकते हैं अपने तरीके से। यहाँ मैंने आपको उर्दू में कुछ तर्जुमा करके, ट्रांसलेशन करके मैंने कुछ चीज़ें जमा करी हैं। आप सभी इसे अच्छे से अपनी कॉपी पे करेंगे और ट्वेंटी मार्क्स कहीं नहीं जाने देंगे, हर हाल में आप हासिल करेंगे, ठीक है। जल्दी से इसे करके अपने टीचर के पास जमा करेंगे या फ़ोटो क्लिक करके आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप पे, अपनी टीचर के ग्रुप पर इसे आप स्कूल के ग्रुप पर भेज सकते हैं, ठीक है बेटा। उम्मीद करती हूँ कि सभी बच्चे इसे अपनी कॉपी में, अपनी फाइल में, अपने पोस्टर में करेंगे और करने के बाद ट्वेंटी मार्क्स कहीं नहीं जाने देंगे, उसे ज़रूर हासिल करेंगे। तो बेटा चलते चलते एक चीज़ मैं कहना चाहूँगी, प्लीज़ ये चैनल लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। Thank you, bye bye.